नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आपसे बात करने वाले हैं RSET के बारे में, Rajasthan state eligibility test के बारे में। Guru Govind Singh tribe university Banwara Rajasthan के अंदर जो यूनिवर्सिटी है वो इस बार आपका Rajasthan state eligibility test लेने वाली है। इस टेस्ट को जो वो कैंडिडेट दे सकता है जो असिस्टेंट प्रोफेसर लगना चाहता है, तो उसी के रिगार्डिंग मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। सबसे पहले हम यहां पर कौन कौन से सब्जेक्ट में आपका ये RSET होने वाला है उसके बारे में बात करेंगे। तो आपको यहाँ पर chemical science, computer, computer science, commerce, earth science, economics, education, English, environment science, geography, Hindi, history, home science, law, life science, management, mathematics, music, philosophy, physical education और फिजिकल और फिजिकल साइंस, साथ में आपका political science, population studies, psychology, public administration, Rajasthani, Sanskrit, zoology, Urdu, visual art, ये सभी सब्जेक्ट जिनके कोड दिए इनके अंदर आप Rajasthan state eligibility test दे सकते हैं। मतलब इन एग्ज़ाम, ये एग्ज़ाम, ये गोविंद गुरु जो है ये आपकी ट्राइब यूनिवर्सिटी आपका एग्ज़ाम लेने वाली है। और साथ में हम यहाँ पर बात करें कि यहाँ पर कोड दिए गए हैं। हम यहाँ पर अगर कंडीशन की बात करें तो जनरल कैटेगरी का जो कैंडिडेट है या ईडब्ल्यूएस है उसके लिए 55%, 55% मार्क्स चाहिए मास्टर डिग्री के अंदर। और जो S C, S T, O B C है उसके लिए 50% मार्क्स का एक छूट है, मतलब आप 50% मार्क्स तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपकी मास्टर डिग्री इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन है, मास्टर डिग्री है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो S C, S T, O B C हैं उनके लिए क्या है, सब स्टेट के वाइज उनको यहाँ पर रिलैक्सेशन जो है रिजर्वेशन मिलने वाली। अदर स्टेट के आप अप्लाई करते हो तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। साथ में बताया कि जो कैंडिडेट है जिन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन में ये सब्जेक्ट पढ़े हैं वही इसके लिए अप्लाई कर सकता है। और साथ में हम इसमें बात करें, ये सर्टिफिकेट है जो सेट का स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट है, ये आपका राजस्थान के अंदर ही वैलिड होने वाला है। आप अप्लाई करते हो उस टेस्ट के लिए तो आप जनरल कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हो, साथ में आप राजस्थान में ही किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहने वाले हैं। आगे हम इसमें बात करें तो यहाँ पर आपके टू दो टेस्ट होने वाले हैं जो UGC NET के अंदर होते हैं, वैसे ही आपके टेस्ट होने वाले हैं। जो पहला टेस्ट है, टेस्ट है उसका वो आपका 100 मार्क्स का होगा, 50 क्वेश्चन होंगे, जिसके अंदर हम टीचिंग एप्टीट्यूड, रिसर्च और primary reading comprehension, thinking, general awareness की बातें करने वाले हैं। और दूसरा टेस्ट है वो आपका सब्जेक्ट बेस्ड होने वाला है, जो UGC NET में होता है। सेकंड पेपर वैसे ही सेम आपका सब्जेक्ट होने वाला है। आपका पेपर हिंदी इंग्लिश मीडियम में होने वाला है और साथ में यहाँ पर आपकी कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। पर क्वेश्चन, हर क्वेश्चन 2 नंबर का होने वाला है जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी फ़ीस पेमेंट करने के लिए भी आपको इसमें जानकारी दी गई है। आगे हम इसमें सिलेबस की बात करें तो जो UGC NET के आप साइट पर विजिट करेंगे तो वहाँ से आप अपने सब्जेक्ट का सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं, वही सेम सिलेबस के अंदर आने वाला है। जो जून 2019 के नोटिस के हिसाब से एनटी का जो नया सिलेबस है उस सिलेबस को आप डाउनलोड कर सकते हैं। एज की यहाँ पर कोई लिमिट नहीं है। और हम बात करें तो यहाँ पर फीस की, तो जो जो जनरल कैटेगरी का है, ओबीसी का है, जो राजस्थान से आउट ऑफ स्टेट का कोई कैंडिडेट, जैसे हरियाणा का बच्चा राजस्थान में अप्लाई करता है, मध्य प्रदेश का करता है, वो बच्चा पंद्रह सौ रुपये फीस पे करेगा। जो ओबीसी है और जो ईडब्ल्यूएस है राजस्थान का है वो बारह सौ रुपये पे करेगा। और जो वहाँ का एससी एसटी है और पीएच फिजिकल हैंडीकैप्ड है वो साढ़े सात सौ रुपये पे करने वाला है। यहाँ पर आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट 11 फरवरी 2023 है और आपका एग्ज़ाम 19 मार्च 2023 को होने वाला है। और भी आपको जानकारी चाहिए तो जो Govind Guru tribe university A C dot in पर जाकर आप विजिट कर सकते हैं और इसकी जानकारी ले सकते हैं। उस पर अप्लाई करने के लिए आपको राजस्थान गवर्नमेंट डॉट इन पर जाकर साइन इन करके भी अप्लाई कर सकते हैं या आप किसी भी ऑनलाइन कैफ़े शॉप पर जाकर वहां से अप्लाई करवा सकते हैं। इसके बारे में आपको और भी जानकारी चाहिए तो आप साइट पर विजिट कर सकते हैं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद और आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगेगी। Thank you.